पिछले वीडियो में हमने जाना था इस्टिलाइजेशन के बारे में और डिसिंफेक्शन के बारे में तो उसमें हमने उनके फिजिकल मेतर के बारे में जाना था कौन कौन से उसके फिजिकल मेतर रहते हैं तो उसमें हमने जाना था हीट, सॉनलाइट, रेडियेशन और फिल्ट्रेशन तो यह चार फीजिकल मेतर को । वेढ़ आटा है इस वीडियो में जानेंगे इस्ट्रियाजिशन और डिसिन्फेक्शन के जो लिक्विड्य इस्ट्रियेशन आट है उनके पारे में तो यह रहे और डिसिंफेक्शन की जो केमिकल मैंतर है तो उसमें हम माइक्रो और्गनिजम को रिमूवाल करने के लिए या फिर इसको डिस्टोई करने के लिए केमिकल बेक्टिरिस इडलेजेंट का यूज करेंगे तो वो कौन-कौन से हैं उनको हम डिटेल में जानेंगे तो यह दो पर ग्लूट्रेल डिहाइड और आइको कुलराइड के बारे में सबसे पहले हम जानेंगे गेसियस इस्टलाइजेशन के कौन-कौन से मैतरे या कौन-कौन हम केमिकल एजेंट को यूज करेंगे गेसियस इस्टलाइजेशन में तो इसमें हैं इताइलिन ऑक्साइड और मेल डि तो जितने भी हमारे जो प्लास्टिक के रवल के आर्टिकल और रेस्पारेटर, हर्ट, लंग, मसीन, सूचर, डेंटल, एक्यूपेंट तो इनको हम इस्टिलाइज करने के लिए इताइलिन ऑक्साइट का यूज करेंगे और ये रूम टेमप्रेचर पर गेस्पॉम में होती है और इसका यूज हम इट्यो मसीन रहती है तो उसके अंदर करते हैं और उसके दुआरा हम जितने भी हमारे रवर के और जो प्लास्टिक के आर्टिकल से उनको स्टिलाइज करेंगे वीडियो में हम देखेंगे कि इतायलीन ऑक्साइट से जो यूट्यो मसीन है तो उसमें किस प्रकार से हम जो प्लास्टिक के सामाना आते हैं जैसे कि अभी गोगल्स है तो उस्पिटल में उनको किस प्रकार से हम इस्ट्राइल करेंगे तो यह क्या सीधे आते हैं कि यह दूल के आते हैं वहाँ से वहाँ पे हाइटोख्लोराइट के पानी में एक वाँ सोडेम हाइटोख्लोराइट के पानी में सैने कायो साफ़के इनकल आते हैं उयाँ के केमिकल हे अनकल ञेते हैं इसकी वाद इन गूगल्स को हम रहने काई दे ये जो पानी के दाग लग जाते हैं इनको साफ कर लें इस तरीके से लिए अब चस्मी में चमक आए दे इसके अंदर जो है गिलास पे हम नॉर्मल साफ कपड़ा इसाफ कर देते हुए केमिकल लग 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 देती हैं लग करने के बाद में क्या करेंगी साफ करने के बाद में उसमें पेकेंजी लेए दूप इसमें पेक करेंगी इसमें इसमें कि अनदर इस्टेलाइफ इसमें इसमें बद ले लेते हैं इसमें वह बार एक बार में असी प्रक्रीशा जाएंगे और बेक करेंगी इसमें इसमें जो गोग वाड में इस्टब यूज करता है उसको दोबारा दोके पेक करके ETO मसीन में इस्टाइल किया जाता है जिससे कि वो इस्टाइल हो जाए और आप दोबारा से उसको यूज कर सकते हो दूसरा है हमारा formal and diade तो इसका युज़ हम कब करेंगे और कहांपर करेंगे तो इसका युज़ हम करेंगे operation theaters, warts, laboratory आदी को fumigate करने के लिए और इनको fumigate करने के लिए यदि इनका जो चेतरपल है इसका जो area है वो एकजार square feet है तो इसके लिए हम 280 ml लेंगे फॉर्मली और 150 ग्राम लेंगे केमेनो ऐसो पॉर्पोर्टिशियम पर मेंगनेट और इसको हम अंदर वाड में या फिर जो ऑपरेशन थेटर है तो वहाँ पे मसीन में रख देंगे या फिर एक डिस्क आती है काच की तो उसके अंदर रख और इसको हम 48 हवस के लिए लगा के रखेंगे और जित्ते भी दरवाजा है क्रिकी है वाड के या फिर प्रेशन थेटर के उनको सब को बंद कर देंगे यह टॉक्सिक गेश होती है और इरिटेंट वाली होती है अगर हम इसको लगाने के बाद अंदर जाएंगे तो हमारे आके जलन करेगी और दूसरे दिन इसको रूम को कोल के हम उसका यूज कर सकते हैं और इससे जित्ते भी माइक्रो और्गनिजम से हो सब किल हो जाते हैं और हमारा जो वाड ओटी है वो फ्यूमिगेट हो जाता है गेशी इस्टिलाइजिसन में तीसरा रहेगा की कोव कर सकते हैं चोता रहेगा ओजोन यह वाइली ई wrap यह होती है और इसका कोमले हम यूज करें एर और वाटर को इस्टिलाइज करने लिए और बी जो सरफे इसको डिस इनफेक्ट करने के लिए बिस यूज करते हैं क्हें कर मेसर पढ़ रहेते तो उसमें दूसरा क्या करते हैं जो भी हमें योग cane वहमें सम्समर्ज करके रखेंगे डूग im When प्रकार के लिए यूज करेंगे अहेगा इड्रोजन स्वी jut's के मिकल होता है तो इसका यूजम इस्टिलाइजेशन के लिए करेंगे और इसकी जो प्रोपाटी होती है वो ऑक्षिडेंट वाली रहती है तो यह क्या करता है माइक्रो और इजम्स रहते हैं उनको डिश्टोई कर देता है इसका यूज हम ऐसे इस्टूमेंटों को या जो एक्युपमेंट उनको इस्टिलाइज करने के लिए करेंगे जो कि फट और टेमट्रेछर से संस्टिव सोपनगारें जैसे कि इन्ड़ोजeseंको करेंगे इसके जो लिक्विड है तो उसमें हमें जो हमारे आइटिकल से उनको डूब के रखना पड़ेगा लेकिन इसमें लंबा टाइम लगता है जैसे की 22 गंटे और इससे ज्यादा समय लग जाता है तीसरा रहेगा हाइपोक्लॉराइड और यह हाइपोक्लॉराइड होता है तो यह लेक्विड ब्लीच के नाम से भी जाना जाता है और इसका यूज हम करेंगे डिसिंपेक्शन और स्टलाइजेशन के लिए और जो हमें ओटी का जो पार्स से वह साब करना है तो हम इसको डालके भी ओटी के पार्स को डिसिंपेक्ट कर सकते हैं झालके जाता है शाब से पार्स कर सकते हुआ कर सकते हैं